लंका में लक्ष्मण जी के मूर्छित होने पर श्री राम जी ने क्यों कहा कि निज जननी के एक कुमारा, जबकि वे दो भाई थे। मेरे भाई, इस तरह के रामचरित मानस में बहुत सारे प्रश्न हैं जिसका उत्तर विद्वान लोग आज भी दे रहे हैं। मैंने भी एक दो का का प्रयास किया है। आपको मैं बताऊं कि इसका अर्थ हुआ कि निज जननी के एक कुमारा, तात तासु तुम प्राण आधारा। अरे भाई, यो समान लोग लगाते हैं अर्थ, पहले वह जान लीजिए। लोग अर्थ लगाते हैं कि निज जननी के, अपनी माँ के जो एक कुमारा है, निज जननी के एक कुमारा, तात तासु तुम प्राण आधारा, लोग अर्थ लगाते हैं। जबकि लक्ष्मण जी दो भाई थे, शत्रुघ्न और लक्ष्मण, तो इन्होंने क्यों कहा कि निज जननी के एक कुमारा? दरअसल इसका अर्थ ठीक से लगाइए, निज अपनी माँ का जो एक कुमारा है, जो एक बेटा है, अर्थात मैं, निज जननी के एक कुमारा। रामचरितमानस में ऐसा नहीं लिखा है, लेकिन अर्थ लगाइए, मैं निज, मैं मेरे जो आदमी अपनी माँ का अकेला बेटा है, तात हे तात, तुम उसके प्राण के आधारे हो, तुम उसके प्राण के प्यारे हो। यही लोगों के मन में विवाद उठता रहता है कि कैसे हुआ। रामचरित या किसी भी रामायण में आप देखेंगे तो अर्थ यही लगेगा कि तुम अपनी मां के एक संतान हो। दरअसल ऐसा अर्थ नहीं है, क्योंकि अर्थ लगाने में अगर मेरी भूल हो रही है तो गोस्वामी जी को दोषी नहीं बनाना चाहिए। अर्थ यह हुआ कि मैं, अर्थात जो व्यक्ति अपनी मां का एक बेटा है, एक संतान है, निज जननी के एक कुमारा, तात हे तात, तुम उसके प्राणों के आधार हो, तुम उसके प्राणों के आधार हो, तुम ही सब कुछ उसके हो। और आज उसके रहते हुए तुम यहां मूर्छित होकर पड़े हो। जब मैं लौट के जाऊंगा अयोध्या तो तुम्हारी मां को मैं क्या जवाब दूंगा?
यह पीड़ा राम को खाए जा रही है। इसी पीड़ा के कारण राम कहते हैं, जइए अवध कवन मुँह लाई, नारी हेतु, स्त्री के कारण अपने भाई को जिसने गंवा दिया, लोग यही कहेगा, नार हे, हेतु प्रिय प्राण भाई गंवाई, भाई को जिसने नष्ट कर दिया, लोग मुझे ब्लेम करेंगे, मुझे मेरी निंदा करेंगे कि कैसा है राम जो अपनी पत्नी के लिए अपने भाई को गंवा दिया, जो भाई राम के लिए अपने प्राण की बाजी लगा कर युद्ध लड़ा ताकि उसके भाई के भाई की पत्नी की रक्षा हो सके। इसी संदर्भ में कई लोग थोड़ा भ्रम में पड़ जाते हैं। तो रामचरितमानस तो कैप्सूल है, एक एक कैप्सूल ठीक से उखाड़ कर देखिएगा, मैं और भी बताऊंगा आपको। निज जननी के एक कुमारा, तात तास तुम प्राण आधारा। और आगे कहते हैं, ये एक और भी बड़ा, बड़ा ही उलझन वाला प्रसंग है। जो जन ते बन बंधु बिछोहू, पिता बचन मनते नहीं ओहू। अब इसमें रामचरित रामचरितमानस को पढ़ने वाले राम के ऊपर उंगली उठाते हैं। अब अगले एपिसोड में हम इसकी व्याख्या भी करेंगे आपके सामने।